और भाई लोग नमस्कार हम हम विदान पांडे लोग हमें प्यार से खते हैं भाईया जी और भाईया जी की नजरों से कोई छुप नहीं सकता हम लिया हैं बॉलीवूट की खबरों की खबर अपने शो में जिसका नाम है भाईया जी की हमारे शारुक भाईया को मिला या स्चुपणा मेमोरियल एवार्ड और इसी एवार्ड समारों पर रेखा जीले इस एवार्ड के साथ साथ अमारे शारुक भाईया को कुछ और भी दिया है झाल झाल हाँ तो भईया इस बार ओसकर अवार्ड समारो पर हुआ एक बड़ा गूफ अप मतलब कि एक बड़ी जोल जाल हो गई जो अवार्ड मिलना चाहिए था मूनलाइट को वो मिल गया लाला लैंड को वापस इस बड़ी चूक के बाद लाला लैंड से अवार्ड लेकर फिर से दिया गया मूनलाइट को लेकिन हरानी की बात यह है कि यह सब हुआ उसी स्टेज के उपर फंक्शन के दोरान ला ला लैंड खाव मूनलाड छाला लैंड usually लाव क् वह सेथ तर लाव कि अल्वक्ट कि लेकर क्या कि अल्wn सब्सक्राइब के बाद हमारी अगली खबर फिर हॉलिवड से है जहां पर हमारे भारत का एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम है सनी पवार हॉलिवड की फिल्म लॉइंस में अपना दमदार अभिनाय दिखाने के बाद विश्रुविग क्यात लोग प्रेता हासिल की वापस इंडिया आने के बाद जो मीडिया से रूबर हुआ इंटर्व्यू के दारान वोकम उसके फैमली ज्यादा बोलते नजर आई कि अच्छिवा दिलिव अच्छिवा दिल्म अच्छिवा एक्टिंग अच्छिवा एसलिए अच्छिआ इसलिए न ऑा कि अच्छिवा दिल्म अच्छिवा दिल्म कंदेना अरचिवा दिल्म अचली म्या अच्छिवा अल्टियोच चेंटा में जैसा के आपको मालूम होगा कि वरुन धवन और अलिया भट के फिल्म आ रही है बद्रीनाथ की दुलनिया इसे फिल्म के प्रमोशन के लिए ये दोनों स्टार्स गए थे वाइस ऑफ इंडिया के सेट पर जहां पर सब लोगों ने मिलकर एक साथ सुर लगाया और बोले तम् तू प्रमी आहां प्रमी आहां फिर क्या डाडी क्या अम्मा बस एक तू ही यार के काबिल सारा जहां है निकमा तम्मा तम्मा लोगे हां तो भया इस अबते जो फिल्म रिलीज हो रही है वह है कमांडो टू जिसमें विद्धु जामवाल आपको एक्शन करते नजर आएंगे और उनकी कोई स्टार है अदाशरमा आपको दिखाते हैं और सुनाते हैं पिचर देखने के बाद हमारी जनता जनार्दन क्या पिचर विजखने यह नहीं चैनल एकलोगो तो बीज़िए और आपको बांगे रखते हैं ज़िता नहीं आज बूर नहीं होता वह होता है तो यह दिए सब्देशन वाला जो मुद्दा इसमें इंकलूड कीया वह बड़ अच्छा बाला आपको देशन देवान बहान बहा I would say, very engrossing, first half is very captivating and all, when the suspense slightly opens, but the end is excellent. The action is very good, I mean, acting is not so special, but the film has a lot of twists and turns, which are very good. And this film should be tax-free. . . . .